दोस्तों, आज का टॉपिक है BODMAS. BODMAS क्या होता है हम इसके बारे में आज जानेंगे, लेकिन उससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन पे प्रेस जरूर कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। चलिए बढ़ते हैं हम आगे की ओर, BODMAS की तरफ। तो B O D M A S, BODMAS, आखिर ये है क्या? BODMAS के बिना आप मैथ नहीं बना सकते हो, उसको सोल्व नहीं कर सकते हो। तो पहले BODMAS हम देखते हैं। इससे पहले हम कुछ छोटा मोटा टॉपिक पे बात किए थे, जो वीडियो बना है, डिफिनेशन था, एक्सप्लेन था, छोटी छोटी बातों को लेकर के। आज BODMAS पे हम पढ़ रहे हैं। सबसे पहले इसमें आता है बी। बी से क्या होता है भाई? ब्रैकेट। बी से क्या होता है? ब्रैकेट। ब्रैकेट का मतलब होता है कोष्ठ। उसके बाद आता है ओ। ओ का मतलब होता है ऑफ। ओ का मतलब होता है ऑफ। ऑफ का मतलब क्या होता है? का। और का का मतलब होता है गुना। जैसे मान लीजिए यदि कोई क्वेश्चन आपको दिया जाए दो का तीन, अगर कोई क्वेश्चन आपको दे दिया जाए दो का तीन, ऐसे करके अगर कोई क्वेश्चन आए उसमें, तो का का मतलब वहां क्या होगा? गुना। इस का के मतलब हम रखेंगे दो गुना तीन, का का मतलब गुना। उसके बाद आता है डी। डी, डी का मतलब होता है डिवाइड। डिवाइड का हिंदी क्या होता है भाई? भाग, भाग करना। फिर उसके बाद आता है एम। एम का मतलब होता है मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई का मतलब क्या होता है? गुना। क्या होता है मल्टीप्लाई का मतलब? गुना। फिर उसके बाद आता है ए। यहाँ ए, ए का मतलब होता है ऐड। ऐड का मतलब जोड़, मतलब जोड़ना। फिर उसके बाद आता है आखिरी में एस। एस का मतलब होता है सब्ट्रैक्ट। क्या होता है भाई? सब्ट्रैक्ट। सब्ट्रैक्ट का मतलब घटाओ, मतलब घटाना। अब जहां से यहाँ पे ध्यान दीजिए आप, ये जो सबके बारे में हम तो पढ़ लिए, O D M A S, यानी कि का, भाग, गुना, जोड़, घटाओ। लेकिन यहाँ एक चीज है ब्रैकेट, कोष्ठ। कोष्ठ के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। तो कोष्ठ के बारे में जानकारी यहाँ पे हम देखते हैं भाई। कोष्ठ ब्रैकेट जो होता है ये तीन प्रकार का होता है। कोष्ठ कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है छोटा कोष्ठ, उसके बाद होता है मध्यम कोष्ठ, उसके बाद होता है बड़ा कोष्ठ।
ये छोटा कोष्ठ का क्या हो गया, सिंबल हो गया, छोटा कोष्ठ का सिंबल हो गया। और ये मध्यम कोष्ठ का सिंबल हो गया, फूल के जैसा जो बनाया जाता है। और बड़ा कोष्ठ यानी उसका सिंबल ये हो गया जिसमें हम तीन नंबर लिखे हैं, यानी पहला ये हो गया, दूसरा ये हो गया और ये तीसरा हो गया। और बड़ा कोष्ठ का ये बिल्कुल आप जो है आयत लिखो या वर्ग लिखो, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन से, यानी ऐसे मान लीजिए अगर वर्ग आयत, आयत हम देते हैं और बीच में इसको ऐसे कर देते हैं, हटा देते हैं, मिटा देते हैं, तो ये भी क्या हो गया है, कोष्ठ हो गया। तो ये ऐसा इस तरह के शेप में जो भी होंगे वो क्या हो जाएगा भाई, बड़ा कोष्ठ हो जाएगा। ठीक, लेकिन इन तीनों कोष्ठ के अलावा एक कोष्ठ और भी होता है जो बहुत खास है, और आपको पता है ही कि खास जो होता है उसका बात सबके साथ में नहीं किया जाता है, अलग किया जाता है, खास तरह से ही की जाती है उसके लिए बात। चलिए यहाँ रेखा कोष्ठ जो है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है और बहुत ही खास है, इसीलिए हम यहाँ अलग भी लिखे हैं, नोट किए हैं। रेखा कोष्ठ, रेखा का मतलब रेखा कोई लड़की नहीं है, नहीं, रेखा कोई लड़की नहीं है। यहाँ रेखा का मतलब हमने जो पहले वाला वीडियो में बताया है, रेखा का मतलब लाइन, रेखा का, ठीक है। मतलब ये हुआ कि ऐसा कोष्ठ या कोई क्वेश्चन दे दे और उसके ऊपर एक रेखा खींच दिया जाए तो वह क्या कहलाएगा, रेखा कोष्ठ कहलाएगा। ठीक है, इस रेखा के बारे में हम बात कर रहे हैं, कहीं और ध्यान नहीं ले जाना है आपको। चलिए यहाँ देखते हैं हम रेखा कोष्ठ, जैसे हमने दिया भी यहाँ पे देखिएगा, कोष्ठ एक तो दिया, उसके ऊपर स्ट्रेट लाइन हमने खींच दिया है, तो ये हो गया रेखा कोष्ठ। अब ये क्यों खास है, तो इससे पहले जरा सा सुनिएगा आप एक बात। मान लीजिए आपके घर में कोई मेहमान आए या हमारे घर में कोई मेहमान आए, है ना, तो सबसे पहले उसकी खातिरदारी की जाती है। आपके घर में कितना ही कोई छोटा है, दुलारा है, लाडला है, प्यारा है, लेकिन उसी वक्त कोई मेहमान आ जाए आपके घर में तो सारा जो है छोटा वाला, दुलारा वाला, लाडला, प्यारा जो भी होता है वो साइड हो जाता है और जो मेहमान होते हैं उसकी खातिरदारी की जाती है। खातिरदारी का मतलब जो है रिस्पेक्ट जो होता है, जो इज्जत दी जाती है, नहीं उनके लिए जो आओ भगत किया जाता है वो खातिरदारी। खातिरदारी का मतलब दूसरा खातिरदारी नहीं सोचना है, समझना है, क्योंकि खातिरदारी बहुत तरह से हो, होता है आजकल, तो वो वाला खातिरदारी नहीं समझना है, रेस्पेक्ट वाला खातिरदारी <laughs> समझना है। ठीक है, <laughs> चलिए यहाँ पे ध्यान दीजिए आप। खातिरदारी की जाती है लाडला प्यारा को छोड़ करके, यानी उसकी बात की जाती है। ठीक, वो ये है यहाँ पे, इसलिए इसके बारे में हम बता रहे हैं। अब इससे पहले थोड़ा सा फिर हम कोष्ठ पर चलेंगे। अब इसमें क्या होता है, छोटा कोष्ठ, मध्यम कोष्ठ, बड़ा कोष्ठ। अगर किसी क्वेश्चन में तीनों कोष्ठ आए या दो ही कोष्ठ आए तो सबसे पहले इसमें हम छोटा वाला कोष्ठ का जो है काम करेंगे, इसका क्रिया करेंगे, हल करेंगे इसको। उसके बाद हम मध्यम कोष्ठ को सोल्व करेंगे, उसके बाद वाला हम बड़ा कोष्ठ को सोल्व करेंगे, है ना। मतलब इन तीनों में जो छोटा होगा, आपके घर में भी जो अगर तीन तीन भाई होंगे अगर, या जो सबसे उसमें छोटा होगा, तो सबसे पहले उसकी बात मानी जाती है। कहीं भी सबसे पहले उस छोटे वाले भाई साहब की बात में मानी जाती है, उनका बात पूरा किया जाता है, वो जो मांगते हैं उसको पूरा किया जाता है। तो वैसे ही यहाँ भी है, तीनों कोष्ठ में सबसे पहले छोटा वाला जो है ये दुलारा है, इसका काम किया जाएगा। उसके बाद मझौला का कोष्ठ का काम किया जाएगा, यानी मध्यम कोष्ठ का काम किया जाएगा, और आखिरी में बेचारे बड़ा कोष्ठक जो है इनका काम किया जाएगा, क्योंकि बड़ा वाला को ज्यादा पूछवाई नहीं होता है, नहीं पूछा जाता है, ये सब्र कर लेता है, है ना। इसलिए बड़ा कोष्ठ का जो है ये समझदार होता है, इसलिए इसका बड़ा कोष्ठ का जो है बाद में काम किया जाता है, ठीक है। लेकिन एट ए टाइम उसी में इन तीनों के अलावा घर में मेहमान जो आ जाता है तो तीनों को छोड़कर ये दुलारा प्यारा को भी छोड़ करके, छोटा वाला का छोड़ करके भी मेहमान के खातिरदारी में लग जाया जाता है और भगत में लग जाया जाता है, उनकी खातिरदारी की जाती है। मतलब यहाँ पे ये हुआ कि अगर इस सभी के अलावा भी उस क्वेश्चन में रेखा कोष्ठ आ गया तो सबको छोड़ देना है, साइड कर देना है और रेखा कोष्ठ के लिए काम करना है। रेखा कोष्ठ को पहले सोल्व करेंगे, उसको सोल्व करने के बाद ही बाकी को हम देखेंगे। जैसे कि यहाँ पे ध्यान दीजिए, मान लीजिए हमने एक क्वेश्चन दिया है यहाँ पर, पहला नंबर है दो प्लस दो भागा दो, दो प्लस दो भागा दो, और दो भागा दो के ऊपर क्या किया गया है, रेखा दिया गया है। मतलब यह क्या है भाई, यह रेखा कोष्ठ हो गया। मतलब सबसे पहले दो भागा दो का हम काम करेंगे तो दो प्लस दो भागा दो कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, तो मिल करके तीन आंसर हो जाएगा इसका। फिर दूसरा नंबर दिया हुआ है तीन प्लस आठ माइनस दो, और आठ माइनस दो के ऊपर क्या है, यहाँ रेखा कोष्ठ दिया गया है। तो सबसे पहले रेखा कोष्ठ का काम करेंगे भाई, तो रेखा कोष्ठ यहाँ कहता है आठ में से दो घटाइए, आठ में से दो घटाने के बाद क्या मिलेगा, छह मिलेगा, और पहले से तीन है, तीन छह मिल करके नौ आंसर हो जाएगा। लेकिन ध्यान दीजिए यहाँ पर जरा सा, ये आठ माइनस दो है, अगर ये वाला आपको क्या कहते हैं रेखा कोष्ठ नहीं दिया रहता तो बाकी जो है BODMAS के हिसाब से पहले हम किसका काम करते भाई, यहाँ ध्यान दीजिए तो इसमें जोड़ का काम करते, क्योंकि घटाव भी है और जोड़ भी है, तो जोड़ का काम करते तो इसका आंसर हो जाता तीन प्लस तीन और प्लस आठ जोड़ते तो आठ तीन चौदह, और चौदह में से दो घटाते, क्योंकि उसके बाद आता है सब्ट्रैक्ट, घटाव आता है, उसके बाद हम घटाते दो, तो आठ तीन चौदह, आठ तीन ग्यारह, सॉरी आठ तीन ग्यारह, ग्यारह में से दो घटाइएगा तो नौ आएगा, है ना। यहाँ पे आठ तीन ग्यारह, ग्यारह में से दो घटाइएगा तो नौ आएगा। वो नियम के हिसाब से होता, भले आंसर एक हो लेकिन नियम वैसे बनाया, नियम के हिसाब से BODMAS के हिसाब से उस तरह से बनाया जाता। लेकिन यहाँ पहले इसको सॉल्व किया जा रहा है, तीन प्लस आठ में से दो घटा दिया गया तो छह हो गया, छह तीन नौ आंसर हो गया। नोट में याद रखिएगा आप जरा सा कि BODMAS के अनुसार, BODMAS के अनुसार सबसे पहले ब्रैकेट की क्रिया करते हैं। सबसे पहले किसका काम करेंगे? ब्रैकेट का काम करेंगे। और ब्रैकेट में भी, ब्रैकेट में भी सबसे पहले रेखा कोष्ठ, सबसे पहले किसका? रेखा कोष्ठ, वही जो मेहमान साहब है उनका काम करेंगे। फिर उसके बाद जो दुलारा प्यारा है घर में छोटा वाला, तो छोटा कोष्ठ का काम किया जाएगा। फिर बीच वाले भाई साहब हैं वो मझोला कोष्ठ जिसको बोलते हैं उसका काम करेंगे। और आखिरी में जो सबसे समझदार है, नहीं मतलब बड़ा कोष्ठ का काम करेंगे। किसका काम करेंगे आखिरी में? बड़ा कोष्ठ का काम करेंगे। उसके बाद ध्यान दीजिए ऑफ का काम करेंगे। ऑफ मतलब का वाला, सबसे पहले का होगा, अगर कुछ नहीं होगा तो उसके बाद का का काम करेंगे, ऑफ का क्रिया। फिर भाग का काम करेंगे, किसका काम करेंगे उसके बाद? भाग का काम करेंगे। उसके बाद गुणा का काम करेंगे और उसके बाद जोड़ का काम करेंगे और सबसे आखिरी में अंत में किसका काम करेंगे? घटाव का काम करेंगे, है ना। सबसे आखिरी में घटाव का काम करेंगे। याद रखिएगा अगर इन सभी क्रियाओं में ये जो प्रोसेस है कि पहले किसका काम करना है, मान लीजिए ये BODMAS यानी कि कोष्ठ, गुना यानी का, भाग, गुना, जोड़, घटाव है, अगर इन सभी में से कोई एक दो ये क्रिया में से गायब भी हो जाता है, अनुपस्थित रह जाता है, अनुपस्थित हो जाता है, तो इसके जो है क्रम में कोई परिवर्तन नहीं होगा। वो गायब हो गया तो गायब हो गया, उसके बाद जो आएगा उसी का काम करेंगे नियम के हिसाब से, है ना। मतलब क्रिया में इसके कोई भी क्रम में जो है परिवर्तन नहीं आएगा किसी के अनुपस्थित हो जाने से, ठीक है। आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन पे प्रेस कीजिए ताकि आपको सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। Okay, thank you, bye bye.